हमारे बहुत से भाई पूछ रहे हैं भाईया कब से वर्काउट के विडियोस आएंगे तो मेरे भाईयों अब जल्द वर्काउट पर विडियोस आने वाले हैं असल में हो क्या रहा है हमारे कुछ भाई हैं जो बहुत अच्छे तरीके से ब्रह्मचरे का पालन कर रहे हैं और हमारे कुछ भाई हैं जो ब्रह्मचरे पालन करने के बारे में भी सोजी रहे हैं कल से करूंगा परसूजे करूंगा वो दिन कभी नहीं आता है वो दो दिन में टूट जाता है पास दिन में तूट जाता है वो निराश होकर बैठ जाते हैं तो मेरे भाईयों मैं जल्द अब वर्काउट पर वीडियो से लेकर आने वाला हूँ और खासकर मेरे जो भाई जो ब्रह्मचर पालन आप नहीं कर रहे हो तो मैं आपको समझा दू मेरे भाई देखो नए साल का पहला महिना भी गया ये समय किसी के लिए नहीं रुखता मेरे भाई ठीक है ये समय भी निकल जाएगा और मैं नहीं चाता है ऐसा समय आपके जीवन में आए आप अपना सर दिवार पर दे के मारो कि यार पूरा जवानी का समय निकल गया और मैं कहते ही रहे गया कि मैंने प्रहमचर पालन ही नहीं कर पाया बस सुनता रहे गया लोगों क भी बढ़ेगा और ये वीर वर्दक भी है क्योंकि तो आपका वजन बढ़ेगा थोड़ा आपके अंदर शरीर में ताकत आएगी तभी तो वर्काउट वगेर अच्छे से कर पाऊगे समझ रहे हो तो इसको फॉलो करना और यकीन मानो मैंने इनको फॉलो किया है और मुझे अपने जीवन में साकारात्मक परिणाम मिले है ठीके तो सबसे पहला है चीकू बनाना शेक जी हाँ देखिए करना क्या है मिक्सर जो होता है उसमें एक ग्लास दूड डालिए एक केला के परियाप्त रहेगा एक चीकू परियाप्त रहेगा ठीके इनको दोनों को डाल जीजे चीकू के गोटले-गोटले वो जो निकोते हैं वो निकाल लेना और उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए उसमें और उसका सेवन कर लीजिए याद रखिए कोई शकर वग게रा उसमें किसी प्रकारति की ना डाले नेट्रल तरीके से उसका सेवन करो ठीके जैसा आपन से पहले ले लेना है यकीन मानो वजन बढ़ाने में सहायक है क्या आप तो जानते हैं फूर्स में किते विटामिन मिंडल्स आपको मिल जाते हैं और दूद अपने आप में एक परियाब तहार है ठीक है ना तो इनका सेबन करें दूसरा है दूद दलिया इसका मैंने बहुत ज अच्छे मुझे रिजल्ट मिलें मेरा बजन भी काफी बड़ा ठीक है और साथी साथी वीरी वर्दक भी है बिल्कुल सही सुना आप ने ठीक है ना दलिये में भी काफी तरह के आपको जो कार्बोहड़िट मिल जाता है और काफी मतलब फैट जिससे आपका थोड़ा मतलब थोड़ा बजन आपका मेंटेंड ओसके समझ रहे हो बात को तो यह चीज़ आपको दूद दलिया मतलब कैसे लेना आप दूद होता दलिया लेता उसको बना लीजी अराम से आपके घर में बन जाएगा घर के घर में ठीक है आपको फालतू पैसा रुपया खरच करने की जबबत नहीं पड़ेगी तीसरा है दूद और खजूर ये भी बड़ी शांदर जी से बता रहा हूं में दूद और खजूर करना क्या है वह यह दूद जवाब उबाल रहे होते हो एक गिलास दूद दीजिए उसको जवाब उबाल रहे हैं उसमें तीन चार खजूर डाल जी जी ठीक है अब खजूर डाल के उसको हलकी आज पर उबलने दो एक गिलास आदा गिलास दूद बचे बस दूद पी जाईए और खजूर को आराम से खाईए यकीन मानो महीने भर में इससे भी आपको काफी आराम मिलेगा ये तीन उपाय मैंने जो आपको बता हैं मेरे भाई कर लेना मजाग मामत लेना कि बहुत लोग बताते हैं मेरे भाए आपकी कमी में कुछ भाईओं की बताता हूं क्या होता है ना कुछ भी करने से पहले वो ये सोचते हैं कि ये मुझे असर करेगा कि नहीं करेगा देखो मेरे भाई बिश्वास रखना पड़ता है साका रत्मक्ता रखनी पड़ती है आप किसी चीज़ का सेवर करो तो सही दो दिन में असर नहीं दिखेगा मैं कहे रहा हूँ बस आपको हिम्मत रखनी होगी वासना से जीतना है जो को वासना को समझो पहले तुम्हें जीतना गड़त बोल गया वासना को समझो मैंने इस पर वीडियो भी बनाया है इससे भागने से कुछ नहीं होगा ठीक है तो हमारे साथ मिलकर ब्रमचरे पालन करना है 2023 को सफल बनाना है हमारे साथ जुड़ जाए अभी के अभी बाकी कोई सवाल हो तो नहीं से कमेंड में पूछेगा मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद